दोस्तों, आप सभी देख सकते हैं कि अभी हम स्टाफ सिलेक्शन कमीशन यानी कि एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर हैं और अभी अभी एमटीएस यानी कि मल्टीटास्किंग स्टाफ एग्जामिनेशन 2020 के टीयर वन का रिजल्ट जारी कर दिया गया है। तो चलिए इस नोटिस को डाउनलोड कर देखते हैं कि आखिर कट ऑफ कितना गया है। स्टेट वाइज देखने वाले हैं कि स्टेट वाइज कट ऑफ कितना गया है। तो मैंने पीडीएफ को डाउनलोड कर लिया। अगर बात करें पेपर टू के लिए टोटल कितने कैंडिडेट का सिलेक्शन हुआ है, तो पेपर टू के लिए टोटल चौवालीस हज़ार छः सौ अस्सी कैंडिडेट का सिलेक्शन हुआ है, जिसमें कि यूआर से अट्ठारह हज़ार चार सौ अस्सी, पीडब्ल्यूडी से दो सौ अड़तीस, बीएच से चार सौ अस्सी, ओबीसी से ग्यारह हज़ार छः सौ, एचएच से चार सौ सत्तर, ओएच से छः सौ बीस, ईएसएम से इकतीस सौ साठ, एसटी से उनतीस सौ अस्सी, एससी से पैंतीस सौ नब्बे, ईडब्ल्यूएस से तीन हज़ार सत्तर कैंडिडेट का सिलेक्शन हुआ है। वहीं अगर स्टेट वाइज कट ऑफ की बात करें तो आप लोग देख सकते हैं कि 18 से 25 ईयर वालों का स्टेट वाइज कट ऑफ कितना गया। आप लोग स्टेट वाइज देख सकते हैं कि सभी स्टेट का कट ऑफ दिया गया है। आप लोग सभी स्टेट का कट ऑफ देख सकते हैं। उसके बाद आप लोगों को 18 से 27 एज वाले का कट ऑफ दिखाने वाले हैं कि 18 से 27 एज वाले का कट ऑफ स्टेट वाइज कितना गया। अभी आप लोग 18 से 25 वाले का देखिए कि 18 से 25 वाले का स्टेट वाइज कट ऑफ कितना गया है। अब आप लोग 18 से 27 वाले का देखिए कि 18 से 27 वाले का स्टेट वाइज कट ऑफ कितना गया है। सभी स्टेट का दिया गया है, आप लोग देख सकते हैं। वीडियो को रोककर आप अपने स्टेट का कट ऑफ देख सकते हैं कि आपके अपने स्टेट एवं कैटेगरी का कट ऑफ कितना गया है। सभी स्टेट का कट ऑफ दिया गया है। कट ऑफ बहुत ही हाई गया है। पहले ही मैं आप लोगों को बताया था कि पोस्ट कम है, इसलिए कट ऑफ बहुत ही हाई जाएगा, इसलिए कट ऑफ बहुत ही हाई गया है। तो चलिए अब आप लोगों को बताते हैं कि आप लोग अपना रिजल्ट किस प्रकार से चेक कर पाएंगे। तो रिजल्ट चेक करने के लिए आप लोगों को एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाना है और रिजल्ट वाले सेक्शन पर क्लिक करना। जब आप लोग रिजल्ट वाले सेक्शन पर क्लिक करेंगे तो कुछ ऐसा ओपन होकर आ जाएगा।
ना है।
यहाँ सभी एग्जाम का दिया गया है, लेकिन mts का नहीं दिया गया है। mts का चेक करने के लिए आप लोगों को अदर पर क्लिक करना है। अदर पर क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा ओपन होकर आ जाएगा। यहाँ आप लोगों को रिजल्ट का पीडीएफ देखने को मिलेगा, लेकिन अभी mts का पीडीएफ अपलोड नहीं किया गया। कुछ देर बाद पीडीएफ अपलोड कर दिया जाएगा। उसके बाद आप लोग यहाँ क्लिक here पर क्लिक करेंगे तो पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगा। उसके बाद आप लोग अपना रिजल्ट चेक कर पाएंगे। तो mts का रिजल्ट आप लोग इसी प्रकार से चेक कर पाएंगे।
पाएँगे।
तो चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आप लोग का धन्यवाद।